मित्रों नमस्कार। आज की वीडियो में मैं पांच मित्रों का अलग-अलग सवाल लूँगा। उनको मैंने यूट्यूब कमेंट से और what's up से उठा लिया है। तो एक-एक प्रश्न का लंबा-लंबा वीडियो बनता है और मैं यही सोचता हूँ कि सभी के ऊपर एक-एक वीडियो बनाऊँ, मगर ऐसे करने से बहुत सारे प्रश्न छूट जाते हैं और कवर नहीं हो पाते। इसलिए एक ही वीडियो में हम बहुत प्रश्नों को इसमें लेंगे और छोटी-छोटी बात करेंगे। और लंबी बात जो है वो आपको भी पसंद नहीं आती, आप, आप भी छोटा-छोटा वीडियो पसंद करते हैं और वीडियो को स्किप कर देते हैं। और इससे ये होता है कि वो जो वीडियो की रैंकिंग होती है वो कम हो जाती है, इसलिए बहुत लोगों के तक वो पहुंच नहीं पाती और बहुत लोगों को जो है फ़ायदा नहीं होता। तो इसलिए आपसे ये भी एक निवेदन करता हूँ कि जब आप वीडियो देखें तो पूरा ही देखने का कष्ट करें। आप नहीं सुनना चाहते तो भी उसको साइलेंट मोड में रख दें ताकि वो वीडियो आगे चलने में आपका उसका सहयोग हो। और मित्रों को एक और सलाह दूंगा कि अगर आप ध्यान में थोड़ा गहरे जाना चाहेंगे तो कुछ प्राइवेट वीडियो मैं बना रहा हूँ उसके ऊपर, तो आप मुझे बात कर सकते हैं। उसके लिए what's up नंबर दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन में, उधर आप मुझे चैट करें और उसमें थोड़ा योगदान भी आपको करना पड़ सकता है। तो सबसे सबसे पहला प्रश्न लेंगे मयंक अरोरा जी का। बोल दिए कि ये दुनिया क्या है, कौन हो रहा है, क्या चाहता है creater. ये प्रश्न जो है ना वो एक छटपटाहट का प्रश्न है। आपके अंदर एक छट छटपटाहट पैदा हुई, ये सत्य जानने की अच्छी बात है। सभी के पास ऐसी छटपटाहट होनी चाहिए कि क्या है ये वास्तव में दुनिया, कौन है इधर ये जो creater, क्या करना चाहता है, क्यों दुनिया उसने बनाया। तो ये बात ऐसी है कि कोई भी creater नहीं होता। कोई आकाश में बैठा हुआ कोई ऐसा आदमी जो जैसे प्रधानमंत्री होता है और राज्य को चलाता है, ऐसे कोई ऊपर बैठा हुआ creater नहीं होता। हम खुद ही creater होते हैं, हमारे अंदर ही क्रिएशन होता है, स्रष्टा हम ही होते हैं। हमको पता नहीं है क्योंकि हमने एक काल्पनिक दुनिया बसा ली, काल्पनिक मैं को हमने बना लिया। तो इसीलिए हमको ये लगता कि हमारे से कोई भिन्न होगा जो हमको चलाता, हमको ये लगता, मगर हमने ये बातें नहीं समझी। ये ब्रह्मांड जो है वो इतना बड़ा जो दिखता है वो इतना बड़ा भी नहीं होता, वो छोटे में भी होता। एक अणु में भी ये ब्रह्मांड आ, समेटता। अणुब्रह्म के बारे में आपने पता होगा, ये ब्रह्मांड जो है फैलता हुआ एक विश्व है, ये फैलता जा रहा है और ये सिकुड़ भी सकता है, और ये सिकुड़ के इतना छोटा भी हो सकता है, एक कण जैसा भी हो सकता है। तो ये ब्रह्मांड की बात आप मत करें, आप अपनी बात करें। आप भी एक ब्रह्मांड है, आपका जो बॉडी है और उसके अंदर जो माइंड है तो वो भी क्या है, तो एक ब्रह्मांड ही है, आपके ऊपर भी पूरा विश्व ही है, है ना। तो अब देखें कि बाहर तो कोई चीज़ नहीं होती, creater भी बाहर नहीं होता, तो आप ही ब्रह्मांड है, तो आप ही creater भी होंगे ना, है ना। आपके अंदर ही क्रिएशन होते हैं। तो आ, मगर हमको ये नहीं लगता कोई बाहर कोई creater है जैसा लगता। हम creater इसीलिए हैं कि हम हमारे अंदर जो चीज़ उत्पन्न होती है तो उनका निर्माण हमारे अंदर के शक्ति के द्वारा ही होता है, है ना। जैसे हमारे पास अवेयरनेस के आत्मा की शक्ति होती है तो उसके आधार पर जो है मन का पैदा होता है, और जो मन है वो संसार का रूप है, और वो मन भी जो होता है जैसे शरीर होता है, फिर मन के पावर के आधार पर फिर शरीर बनता है, है ना। तो इस शरीर को जो ब्रेन है वो चलाता है, उसका केंद्रीय creater जो होता है, शरीर को चलाने वाला जो होता है वो ब्रेन होता है, और ब्रेन को चलाने वाला जो होता है वो हमारे अंदर का अवेयरनेस होता है। तो अवेयरनेस ब्रेन को चलाता है, वह ब्रेन जो है अवेयरनेस के पावर के कारण चलती है, और ब्रेन के कारण ये बॉडी हमारी चलती है और हम विभिन्न कामकाज करते हैं। तो इसलिए हमसे बाहर कुछ भी नहीं होता। तो creater जो होता है हमारे अंदर ही होता है, हम ही होते हैं। तो इसके लिए आपको थोड़ा सा अपने भीतर प्रवेश करना होगा, अपने माइंड के पार का अनुभव करना होगा और अवेयरनेस का अनुभव करना होगा। तो आपकी ये जो बातें हैं सुलझ जाएंगी, आपको पता लग जाएगा कि मैं का अलावा और कुछ नहीं होता, है ना। सभी कुछ हमारे भीतर ही होता, और क्यों होता वो उसके कारण ही होता। भगवान को कोई बाहर बैठा हुआ कोई भगवान नहीं होता, अगर हो भी उसका भी क्या लेना देना, हमको दुख देना, हमको जन्माना मारना, उनका कोई भी पर्पज़ नहीं है। भगवान हमको दुख दे के क्या उसको लाभ मिलेगा? जो दूसरे को दुख देगा वो खुद भी एक दुखी तो होंगे ना, दुखी व्यक्ति ही दूसरे को दुखी देता। तो इसीलिए जो दुख है हमारे जीवन में ये कोई भगवान ने दिया हुआ दुख नहीं है। अगर है ऐसा मानते हैं तो भगवान भी एक दुखी आदमी ही है। तो इसलिए दुख जो होता है हमारे जीवन में हमारे कारण ही होता है, क्योंकि हमने जीवन का रहस्य नहीं जाना और हमने माइंड में जीना और बॉडी में जीना जाना है, अवेयरनेस में जीना हमने नहीं जाना है। तो उस अवेयरनेस की तरफ बढ़े और ये फालतू बातें छोड़े कि creater होता है कि भगवान। और बोलते कि आत्मा ही अगर परमात्मा का अंश है तो उसके अंश अलग ही कर कर किया अपने से, कैसे कर लिया अपने से। आत्मा और परमात्मा दो बातें नहीं होती है, ये बोलने के लिए बोलते हैं, मगर एक ही है, अस्तित्व का नाम है। हमारे अंदर जो मैंने अभी बताया, जिस माइंड के ऊपर का जो अवेयरनेस है, तो वो उसका आप अनुभव करो, वही आत्मा है, वही परमात्मा है, एक ही चीज़ होती है। वो फैलावट होता है उसका, वो सभी जगह होता है, सभी के पास जो होता है अलग-अलग नहीं होता है। वो मेरे अंदर का जो होश है और आपके अंदर का जो अवेयरनेस है, वो दो अवेयरनेस नहीं होता, वो एक ही अवेयरनेस होता है, उसी ने घेरा हुआ होता है सभी को। तो उसी को परमात्मा बोलता, बोलने वाले उसको जो सभी का जो साझा है उसको परमात्मा बोलता, और जो एक एक व्यक्ति है उसके अंदर का जो अनुभव है उसको आत्मा बोलते हैं, मगर आत्मा कुछ होती नहीं है। जब आप जानेंगे सीधे ही परमात्मा को जानेंगे। तो बाबा जी प्रश्न पूछते हैं, मेरा एक वीडियो में मैंने बताया था कि डेथ का एक प्रयोग किया था, प्राइवेट वीडियो में एक मेडिटेशन किया था, उसमें मैंने ये बोला था कि आपकी मृत्यु हो गई और आप ऊपर से देख रहे हो, तो वो ये पूछते कि कसरी कैसे, how did dead person can see without sense, है ना, वो तो मर गए। तो मैंने बोला था कि उधर देखो फिर कौन देख रहा है, बोला तो कैसे आँख नहीं होती तो कैसे दिखता, ये प्रश्न है उनके। तो बात ये है कि जो आँख होती है हमारी, वो देखने की एक थोड़ी सी व्यवस्था है, है ना। आँख जो है वो बहुत दूर का भी नहीं देख सकती और बहुत पास का भी नहीं देख सकती, और वो आँख जो है वो अंधी भी हो सकती और कुछ भी नहीं देख सकती। तीसरे वास्तविक देखने वाली व्यवस्था आँख नहीं है। आँख तो केवल हमारा दैनिक जीवन चलाने में, हमारा शरीर को सुचारू करने में वो आवश्यक होती, और आँख से हम जो दिखते वो एक भ्रम ही होता, रियलिटी उसमें नहीं होता, क्योंकि आँख वही दिखाती जैसी वो आँख है, है ना। जैसे आपने आँख में जैसे धारणा, वो आँख के पीछे से जो धारणा हमारा होता है जीवन का मान्यता होते हैं, तो उस हिसाब से आँख देखती। तो असली देखने वाली जो यंत्र होते हैं वो साक्षी होता है, वो अवेयरनेस ही होता है, वो अवेयरनेस समग्रता को देख लेता है। तो इसका मतलब ये नहीं है कि अवेयरनेस जो है वो जैसे आँख देखती है किसी पेड़ को या किसी आदमी को ऐसे ही देखेगी, ये बात नहीं है। उसका देखना कुछ थोड़ा फर्क होता है, अवेयरनेस जैसा होता है, समझ जैसा होता है। समझ के भी एक आँख होती है, अगर आपने कुछ बात समझ ली तो आपको पता होगा कि आपके अंदर एक देखने की शक्ति बढ़ती, और वो देखने की जैसे आँख से देखने की शक्ति नहीं होती है ना, वो ऐसे हो जाती है। जैसे आपने आँख बंद कर दिया तो भी आप बहुत सारे चीज़ों का अनुभव कर पाते, समझ पाते हैं, और वो समझना ही देखना है, ठीक। तो आपने ऐसे भी बात सुनी होगी जैसे टेलीपैथी जैसी होती है, तो उसमें ये होता है कि जो दूर बैठने वाले आदमी को भी देख सकता है। बहुत ऐसे प्रयोग भी हुए हैं, साइंटिफिकली ऐसे प्रयोग भी हुए हैं। ऐसे एक अमेरिका में कि कहाँ पर एक आदमी था, उसके आँख में वो अगर कुछ इमेज आ, कुछ स्थान का नाम दे दो उसके आगे, तो वो उधर नहीं गया हो तो भी वो आँख बंद करके उसका जैसा का तैसा पिक्चर बना देगा। तो ऐसा भी दूर का देखना भी होता है। तो हमारे अंदर बहुत सारी शक्तियाँ होती है, है ना, और वो शक्तियाँ जो है उसके अपना एक आँख होता है, अपना एक समझने का एक तरीका होता है। तो इसीलिए डेड पीपल भी देख सकते हैं, है ना। आपने ये, ये बहुत ऐसे देखे होंगे, जैसे कि कोई आदमी होता है वो पुनर्जन्म की बात करता है कि मेरे पुनर्जन्म में ऐसा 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 हुआ था, है ना। तो ऐसे भी आदमी होते जो पुनर्जन्म तक का भी देख पाते हैं। तो ये आँख ही देखने का यंत्र नहीं होती, साक्षी जो होती है उसका अनुभव होता है अपना, वो देख पाते समझ पाते बातों को। तो इसमें कोई दिक्कत नहीं होती देखने में, आँख नहीं हो तो भी अवेयरनेस जो है वो चीज़ों को समझ पाती। समझना और नहीं देख के भी क्या होगा, समझ लिया तो हो गया ना, है ना, भीतर का रोशन जल गया तो वो अपने को देख लेगा। जब वो अपने को देख लेगा तो वो अपना प्रकटीकरण उसका हो जाएगा, तो वो सभी चीज़ उसको समझ आ जाएगी। तो इस हिसाब से ये होती है व्यवस्था, और ये बहुत रहस्य है इसमें, ये थोड़ी अलग से चर्चा इसको करनी पड़ेगी। तो अभी इतना ही जाने, तो फिर दूसरा प्रश्न लेते हैं। तीसरा प्रश्न आ, सोनू जी का है, असल होश में कैसे आ सकते हैं? मैंने बताया था कि इंटेलिजेंस, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और अवेयरनेस, तीन चीज़ों के बारे में, और ये भी बताया था जो हमारा दैनिक जीवन का होश है, जिसे जिसे हम होश बोलते हैं, वो ब्रेन का होश है, और असल जो होश होता है वो स्वयं का होता है। तो उसमें कैसे रहें ये बोलते हैं। तो उसके लिए आपको थोड़ा ध्यानपूर्वक चलना सीखना होगा, ध्यानपूर्वक खाना, उठना, बैठना सीखना होगा, ध्यानपूर्वक देखना सीखना होगा, है ना। जब भी हम देखते हैं तो क्या होता कि हमारा ध्यान दृश्य पे अटक जाता। जैसे आपने किसी व्यक्ति को देख लिया तो ये होता कि आपका ध्यान वो व्यक्ति के पास चले जाता और आपके भीतर ध्यान नहीं होता।
तो आप डूब जाते हैं उसमें, है ना। कोई व्यक्ति ने आपको गाली दिया व कुछ हो गया, क्रोध आ गया आपको व दुख हो गया, तो आप वही विचार पे खो जाते और आपके भीतर कुछ होश नहीं बचता। तो आपको धीरे धीरे ये प्रैक्टिस करना है, जो कुछ भी आप देखते हैं, सुनते हैं, समझते हैं, उस वक्त ये भी ध्यान में रखना है कि आ, आपके ऊपर ये देखने वाला कौन है। जैसे आप देख रहे हैं आँख से भी, तो आप देखें और दृश्य को भी जानें, और वो दृश्य को कौन देख रहा है आपके भीतर से, उसका भी थोड़ा उसकी तरफ भी ध्यान दें। तो ध्यान को दो तरफ करना है। हमारा ध्यान तो एक ही तरफ होता है, बाहर की तरफ ही होता है, है ना। तो इसीलिए हम बेहोश में हो जाते हैं, वह मानो ब्रेन के ही होश होता है, हमारा अपना होश नहीं होता। तो हमारा अपना होश कैसे होगा कि ब्रेन का होश के साथ साथ हमको अपने तरफ भी ध्यान देना है। जैसे आप खा रहे तो खा रहे हैं तो स्वाद का अनुभव करें भीतर, और कौन स्वाद ले रहा है भीतर उसका, उसके प्रति भी aware हो जाए। जैसे आप सुन रहे हैं, अभी ये अच्छा उदाहरण होगा, तो आपके कान इसको, आपका कान सुन रहा है और वो जो आवाज़ आई उसको आपका कान आपको ब्रेन तक पहुंचा रहा है और वो ब्रेन सुन रहा है। तो ये ब्रेन का होश है सुनना का। और जब आपने ये इस, इसको भी विचार कर लिया कि मैं आपसे बोल रहा हूँ और आप उधर सुन रहे हैं, आप केवल बोलने वाले के ऊपर ही ध्यान मत दें, आप सुनने वाले के भी उधर ध्यान दें। मैं सुन रहा हूँ ये समझ के सुने, मैं देख रहा हूँ ये समझ के देखें। तो ऐसे धीरे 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 प्रैक्टिस करके आपके ऊपर ये होश बढ़ते चला जाएगा और आपको कुछ ध्यान भी करना आवश्यक होगा इस रास्ते पे। और चौथा प्रश्न जो है विशाल जिंदाल जी का, आ, उनका प्रश्न इधर नहीं है, कहाँ रख दिया। तो और एक प्रश्न है प्रीतम छोक्कर जी का, छोंकर जी का, जब ध्यान करते हैं तो ये कैसे पता लगे कि ध्यान चल रहा है या विचार? ये मजे से चल जाएगा। विचार जब चलेंगे तो आप दुख में होंगे, परेशानी में होंगे, और ध्यान में होंगे तो आप आनंद में होंगे, है ना, मस्त होंगे, ठीक ठाक रहेंगे। विचार चलेगा तो आप ठीक ठाक नहीं रहेंगे, आप विचार पे खो जाएंगे और विचार के प्रति आप दुश्मनी बैरभाव करेंगे या उसको समर्थन करेंगे या उसका निंदा करेंगे, तो विचार पे आप उलझ जाएंगे। तो क्या होगा कि आपके भीतर द्वंद्व पैदा होगा और उससे आपको परेशानी होगी।
और जब आप विचारों को, जब विचार नहीं होगा तो वो परेशानी नहीं होगी, द्वंद्व नहीं होगा, आ, आप केवल एक आनंद और शांति के अवस्था में आ जाएंगे। तो यही एक वो है, आनंद हो रहा है तो आपको ध्यान हो रहा है, परेशानी हो रही है तो वो आप विचार में खो गए। और आप ये भी जान सकते हैं ध्यान करते वक्त विचार चला कि नहीं चला वो तो पता चल जाता है ना, है ना। विचार नहीं चलने की स्थिति जो होती है उसमें क्या होता है कि एक निराकार, एक शून्य, एक खालीपन का अनुभव होता है, है ना, और एक आनंद का भी अनुभव होता है, कोई परेशानी उसमें नहीं होती। और विचार ऐसा भी होता है कि विचार फास्ट फास्ट भी चल सकता है और ध्यान करते करते गए तो विचार धीरे धीरे से भी चल चल सकता है। और एक विचार और दो विचार को बीच में एक गैप होता है जहाँ पर विचार नहीं चलता, वो ध्यान की स्थिति है, है विचार ऐसे नहीं चलता कि ऐसे नहीं चलता, विचार कैसे चलता है, जैसे सेंटेंस होता है ना, वाक्य होता है, एक शब्द आता है, दूसरा शब्द आता है, तीसरा शब्द आता है और बीच में गैप होता है, वो खालीपन होता है। वो खालीपन की स्थिति जो है ध्यान की स्थिति है, वो जो शब्द का स्थिति है वो विचार की स्थिति है। तो ये पता चल जाएगा। तो आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।